हीरो को मौत के घाट उतारने की कोशिश करने वाले जॉन अब्राहम अब रक्षक बनकर हीरोइन को बचाते हुए दिखाई देंगे। जॉन अब्राहम को आखिरी बार शाहरुख खान की फिल्म पठान में एक्शन करते हुए एक्स एजेंट के रूप में देखा गया था। अब वह निखिल आडवाणी की आगामी फिल्म में धुआंधार एक्शन करते हुए नजर आने वाले हैं। जॉन अब्राहम ने बुधवार की सुबह अपने चाहने वालों को सरप्राइज देते हुए एक पोस्ट किए हैं। आज उनकी आगामी फिल्म वेदा का अनाउंसमेंट हुई है। काफ़ी समय से चर्चा थी कि जॉन अब्राहम एक्ट्रेस शर्वरी वाघ के साथ फिल्म करने जा रहे हैं। तब से ही जॉन अब्राहम और शर्वरी वाघ की फिल्म की एक झलक पाने के लिए फैंस बेताब थे। अब फाइनली इंतजार की घड़ी खत्म हो गई है। जॉन अब्राहम की नई फिल्म वेदा की अनाउंसमेंट एक शानदार पोस्टर के साथ की गई है। फिल्म मेकर निखिल आडवाणी ने सोशल मीडिया पर वेदा का धांसू पोस्टर शेयर किए हैं। इस पोस्टर के जरिए जॉन अब्राहम और शर्वरी वाघ का दमदार फर्स्ट लुक रिवील किया गया है। इसमें दोनों का आधा चेहरा नजर आ रहा है। जॉन अब्राहम की आंखों में तेज गुस्सा है तो वहीं शर्वरी वाघ के आंखों में गुस्सा के साथ आंसू भी है। वह जॉन अब्राहम के पीछे खड़ी हैं। इस पोस्टर के साथ निखिल आडवाणी ने कैप्शन में लिखे, वेदा इसके लिए इंतजार करिए, उसे एक रक्षक की जरूरत है, उसे एक हथियार मिल गया है। फिल्म मेकर ने सिर्फ दमदार पोस्टर ही नहीं बल्कि फिल्म की रिलीज डेट की भी घोषणा कर दिए हैं। यह फिल्म इसी साल 12 जुलाई को सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। वेदा मूवी में जॉन अब्राहम और शर्वरी वाघ के अलावा स्त्री अभिनेता अभिषेक बनर्जी और तमन्ना भाटिया जैसे कलाकार भी नजर आएंगे। फिल्म का निर्देशन निखिल आडवाणी ने किए हैं, जबकि कहानी असीम अरोड़ा ने लिखे हैं। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग वेदा मूवी को देखने के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं।
तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।